नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। Kolkata rape and murder case के अंदर अब CBI ने बड़े-बड़े खुलासे करना शुरू कर दिए। इस पूरे मामले में जो शक की सुई RG Kar Hospital के पूर्व प्रिंसिपल संदीप घोष के ऊपर जो लगी थी, उसमें जो खुलासे कोर्ट के अंदर CBI ने किए हैं, जज साहब भी दंग हैं, हैरान हैं कि कैसे इस तरीके से ये व्यक्ति हॉस्पिटल चला रहा था, कॉलेज चला रहा था कि जैसे ये इसकी कोई बपौती हो। CBI ने कहा है कि उनको दस्तावेज मिल गए हैं, सबूत मिल गए हैं कि संदीप घोष के तार बड़े-बड़े अधिकारियों के साथ जुड़े हुए हैं, पॉलिटिकली वेल कनेक्टेड है, टीएमसी के अंदर ऊपर के लोगों से इसकी जान पहचान है। और तो और जितना ज्यादा CBI और ईडी इसमें इन्वेस्टिगेट कर रही है, एक के बाद एक खुलासे होते चले जा रहे हैं। कोर्ट के अंदर CBI ने क्या कहा यह मैं आपको बताऊंगा, लेकिन आप देखिए, भाई साहब ने एक फार्म हाउस भी बना रखा था कलकत्ता से कुछ दूर, कैनिंग ब्लॉक 2, उसके अंदर एक नारायणपुर जगह है जहां की यह तस्वीर है। ये इसका फार्म हाउस है, स्विमिंग पूल भी है। मतलब ये व्यक्ति जितनी इसकी कमाई नहीं है उससे कई गुना ज्यादा इसने संपत्ति इकट्ठा कर लिया है। ये तो सिर्फ बानगी भर है। कोई बता रहा है 2 बीघे में इसकी जमीन है, आसपास जो है और भी जमीन जो है इसने खरीद ली है, और वहां पे बाकायदा एक नेटवर्क काम कर रहा है, एक प्राइवेट बिल्डर जो इस तरह के फार्म हाउस बना बना करके दे रहा है। 2 बीघे की के इस फार्म हाउस का पूरा कच्चा चिट्ठा CBI के पास आ चुका है। साथ ही साथ CBI ने यह भी बताया कि ये जिस हिसाब से पैसे का लेन देन कर रहा था, जिस हिसाब से ये हॉस्पिटल के अंदर घोटाले पे घोटाले किए जा रहा था, ये बिल्कुल पॉसिबल नहीं है कि ममता सरकार के बड़े-बड़े अधिकारियों को इसके बारे में मालूम ना हो। क्या खबर आ रही है? In a significant achievement, the Central Bureau of Investigation CBI has unearthed a huge financial irregularity at state-run RG Kar Medical College and Hospital. The CBI has discovered documents indicating that medical equipments which were never actually purchased but had been billed to the hospital over an extended period. The role of the health department officials superior to Ghosh is also coming to light, since despite such instances of financial irregularities brought to the notice of the department by whistleblower and former deputy superintendent of RG Kar Akhtar Ali, the latter's early warning were ignored. अब कोर्ट में CBI ये कह रही है कि my lord हमारे पास तो इतने सारे डॉक्यूमेंट दस्तावेज आ गए, इसके तार बहुत जुड़े हुए हैं और ये जिस तरह के काम में ये संलिप्त था, ये ऐसा हो ही नहीं सकता कि Mamata Banerjee की सरकार के बड़े-बड़े अधिकारी उनको इसके बारे में जानकारी नहीं है। एक पूर्व डिप्टी सुपरिटेंडेंट इस हॉस्पिटल के अख्तर अली, उन्होंने कई बार कंप्लेन किया, कुछ विसिल ब्लोअर ने भी मेडिकल डिपार्टमेंट से जुड़े बड़े-बड़े अधिकारियों को इसके बारे में जानकारी दी, लेकिन सब चुप बैठे थे, किसी ने एक सवाल तक नहीं उठाया। मतलब संदीप घोष तो कर ही रहा था, उसकी जानकारी सरकार को, डिपार्टमेंट को, मंत्री को, सारे लोगों को यह मालूम था कि इस हॉस्पिटल के अंदर क्या कांड चल रहा है, लेकिन फिर भी सारे लोग चुप थे। क्यों? क्या इसका पॉलिटिकल कनेक्शन है? अभी देखिए किस तरह से बदनाम किया जा रहा है। टीएमसी के लोगों ने कह दिया कोई बच्चे की मौत हुई है भाई, वो डॉक्टर की वजह से हुआ है, वो लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं। ये लोग अब डॉक्टर्स को बदनाम करने में जुटे हुए हैं। लेकिन जिस हिसाब से खुलासे हो रहे हैं CBI के द्वारा, उसको जरा आप सुनिए तो आप भी दंग रह जाएंगे। ये सारी बातें कोर्ट में कही गई है। CBI ने कोर्ट में कोलकाता के आरजीकर अस्पताल के पूर्व प्रिंसिपल संदीप घोष का कच्चा चिट्ठा खोला है। CBI ने कहा कि घोष की बलात्कार और हत्या की घटना में गलत लाभ के लिए अन्य सह अभियुक्तों के साथ आपराधिक साठगांठ थी और वो अस्पताल में काली कमाई का कारोबार चलाता था। CBI ने कोर्ट में दावा किया कि घोष ने काली कमाई का कारोबार चलाने के लिए अस्पताल में अपने करीबी लोगों को तैनात कर रखा था। CBI ने बताया कि घोष पहले मुर्शिदाबाद मेडिकल कॉलेज और अस्पताल में तैनात थे और वहां के दो वेंडर्स को ही आरजी कर अस्पताल में ठेके दिए गए। CBI के मुताबिक घोष ने अपने सुरक्षा ऑफिसर की बीवी को ही आरजी कर अस्पताल में कैफे चलाने का ठेका दे दिया था। ये भाई साहब पहले मुर्शिदाबाद मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल के जो है वो प्रिंसिपल थे और वहां जिस दो व्यक्ति को ये लगातार ठेका दे रहा था, मतलब माल कमा रहा था, तो एक अंडरस्टैंडिंग, एक नेटवर्क बन गया था। और जब ये आरजी कर में ट्रांसफर हुआ तो अपने साथ उनको भी ले आया। जो इसका बॉडीगार्ड है, जो सुरक्षा कर्मी लगाया गया है इसके साथ, आरजीकर के कैफे का जो है लाइसेंस भी उसकी बीवी को दे दिया। मतलब मिल बांट के खाओ, मिल बांट के लूटो, जितना भी लूट सकते हो लूटो। क्या अधिकारियों को मालूम नहीं चलता कि किसको कैफे किसको कैंटीन दिया जा रहा है? जिस तरीके से ये दादागिरी कर रहा था हॉस्पिटल के अंदर, जिस तरीके से लगातार कंप्लेंट्स आ रहे थे, ये मेडिकल डिपार्टमेंट के लोग, ये Mamata Banerjee की सरकार, वो आंखों पे पट्टी बांध करके बैठी हुई थी। ये तो बड़ा इंपॉसिबल सा लग रहा है। कुछ और जानकारी आई है, CBI ने एक और खुलासा किया, ये आप सुनेंगे तो आप भी दंग रह जाएंगे। क्या कहा गया? A news agency report said that the investigating officials have also come across instances where existing costly medical accessories were repaired but shown as newly purchased in that process. The fund allotted to the hospital from the state government was misused. As the investigating officials are going deeper in their probe, a clear picture of major racket involving health department officials, RG Kar staffs and vendors behind this orchestrated forgery is emerging, where Ghosh played the main role. अब बताइए क्या चल रहा है बंगाल के अंदर? ये तो पहले कोई बिहार में कहता था लालू यादव के जमाने में कि गर्मी का सब सीजन आया तो वहां अधिकारी जो है वो कहते थे कि भाई पानी की कमी है, तालाब खुदवाओ, तो उसके लिए पैसे आ गए। और जब बारिश का समय आ गया तो वो कहते थे कि देखिए बहुत पानी आ गया, बच्चे डूब रहे हैं उसके अंदर, तालाब को भर दो, तो तालाब को भरने के लिए अलग से पैसे आ गए। और साल भर के बाद क्या हुआ, जब रिपोर्ट जाती है कि भाई तालाब खोदा गया, उसका भी पैसा गया, तालाब को ढका गया, बराबर जमीन बना दी गई, उसका भी पैसा गया। इंस्पेक्शन करने वाले शख्स जब वहां पहुंचते, बोले भाई तालाब कहां था? बोला हुजूर जहां पे आप खड़े हो वहीं पे तालाब था। मतलब न तालाब को <laughs> बनाया गया, न किसी चीज को भरा गया, कागज के ऊपर सारा काम। यही चतुराई चल रहा है बंगाल के अंदर। ये लालू यादव के ट्रिक्स जो है वो बंगाल पहुंच गए हैं। जो कॉस्टली सामान है वो खराब हो जाता है तो ये कहते कि भाई नया सामान लेकर के आओ।
इक्विपमेंट्स बड़े महंगे होते हैं, करोड़ों रुपए तक जाता है इसकी परचेजिंग। और आपने क्या किया? बिल बन गया नया मशीन का, लेकिन कोई खरीदारी नहीं हुई। क्या किया? जो पुराना मशीन है उसको ही रिपेयर कर दिया। या हो सकता है ऐसा भी करे कि भाई कोई मशीन चल रही है सही सलामत, आपने कह दिया भाई हमको मशीन चाहिए, वो मशीन खराब है। पैसा आया, जेबों में गया, कुछ ये खुद रखते होंगे और कुछ अधिकारी लोग भी रखते होंगे। यही CBI कह रही है। वेंडर्स कौन? तो अपने दोस्त। खरीदारी कौन कर रहा है? अपने दोस्त। तो इस तरीके से बंगाल में जो अंधेरे नगरी और चौपट राजा वाली कहानी चल रही है, CBI एक के बाद एक खुलासे करते चली जा रही है। Mamata Banerjee की चिंता क्या है? Mamata Banerjee की परेशानी क्या है? यह अब मामला रेप और मर्डर केस का नहीं रहा, एक organised, well orchestrated, exploitative system Mamata Banerjee ने बंगाल में क्रिएट कर दिया है। यही आपको दिखा था जब टीचर भर्ती घोटाला सामने आया था। बताइए, घूस भी ईएमआई चल रहा है, घूस का ईएमआई क्या? जाओ नौकरी ले लो, नौकरी लग जाए उसके बाद तुम ईएमआई भरते रहना। और ये हॉस्पिटल के अंदर, इसलिए कलकत्ता के लोग भाग भाग के आते हैं दिल्ली इलाज कराने के लिए। सारे लोग कहते हैं कि बहुत खराब मेडिकल सिस्टम है, कलकत्ता के हॉस्पिटल में मत एडमिशन होना। ये जो है स्वस्थ, माने जो हेल्दी आदमी को भी बीमार कर दे, इस तरह का वहां हेल्थ व्यवस्था है वहां पे। और ये डेमोक्रेसी की पाठ पढ़ाएंगे और देश को चलाएंगे। अब ये मामला तो अभी शुरू हुआ है, अभी तो सिर्फ एक स्केलेटन बाहर निकला है, पूरी की पूरी भ्रष्टाचार की फैक्ट्री दुनिया के सामने आएगी। आप देखते रहिए CapitalTV। हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।